शहर में दिन प्रतिदिन कोरोना मरीजों की संख्या में बढ़ती देखी जा रही है। वहीं ओमिक्रॉन भी शहर में अपने पैर पसारता हुआ दिख रहा है। हालांकि फिर भी बाजारों में भीड़ कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक और जहां 27 अक्टूबर के बाद कोरोना की दूसरी लहर में मौतों का सिलसिला जिले में थम गया था, उसी बीच शनिवार को कोरोना से एक मरीज की मौत हो गई। मृतक चंद्रपुर जिले का बताया जा रहा है, जिसकी यहाँ अस्पताल में उपचार चल रहा था। 50 दिनों के बाद हुए इस कोरोना डेथ से प्रशासन और स्वास्थ्य महकमे की चिंता बढ़ गई है। हालांकि फिर भी नागरिक लापरवाही बरतते नजर आ रहे हैं। जहां शहरवासियों पर कोरोना का साया मंडरा रहा है, वहीं शहरवासी निश्चिंत होकर बाजारों में खरीदारी करते नजर आ रहे हैं। टीवी स्क्रीन पर दिख रहे ये दृश्य रविवार के हैं, जहां आप देख सकते हैं कि किस तरह बर्डी का मार्केट पूरी तरह लोगों की भीड़ से भरा हुआ था। साथ ही यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग का थोड़ा भी पालन नहीं हो रहा था। वहीं कोरोना नियमों की सरासर धज्जियां उड़ाई जा रही है। अगर इस पर रोक नहीं लगाई गई तो निश्चित ही तीसरी लहर आने में देर नहीं लगेगी। इसके चलते INBCN NEWS आपसे यही अपील करता है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, सैनिटाइजर और मास्क का उपयोग करें।